सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी बच्चे घर पर स्वस्थ तथा सुरक्षित होंगे और साथ ही अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में पाठ 19 विशेषण पढ़ेंगे। विशेषण क्या होता है बच्चों? सबसे पहले हम ये जानेंगे, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। यहाँ पे मैं आपके सामने कुछ वाक्य पढ़ूँगी, जिसे कि आप ध्यान से देखेंगे। दीदी ने फूलदान में पीले फूल सजाए हैं। दूसरा, मीरा के आँगन में आम के दो पेड़ लगे हैं। फिर तीसरा है बच्चों, भैया मेरे गोल गप्पे में मीठी चटनी लगाना। यहाँ हम पहले वाले में देखेंगे बच्चों कि पीले फूल, यहाँ पे कितने कैसे फूल बताया है फूलदान में? पीले। पीले क्या है? फूल की विशेषता को बता रहा है कि फूल कैसे हैं? पीले हैं। दूसरा हम देखेंगे कि मीरा के आँगन में आम के कितने पेड़ लगे हैं? दो पेड़ लगे हैं। यहाँ पे आम के पेड़ की कितनी संख्या को बता रहा है? दो। फिर हम देखेंगे तीसरा, भैया मेरे गोलगप्पे में मीठी चटनी लगाना। यहाँ पे कौन सी चटनी बता रहा है? मीठी। ये क्या है? इसकी विशेषता को बता रहा है। तो बच्चों, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता को बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। अब हम देखेंगे विशेषण जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें हम विशेष्य कहते हैं। अब पढ़ेंगे बच्चों, प्रविशेषण किसे कहते हैं? विशेषणों की विशेषता बताने वाले विशेषण शब्दों को प्रविशेषण कहते हैं। जैसे अति, अत्यंत, अधिक, काफी, पर्याप्त, थोड़ा, जरा सा, तनिक आदि, ये सब क्या है? प्रविशेषण शब्द है। अब हम पढ़ेंगे विशेषण के भेद। विशेषण के चार भेद होते हैं। पहला गुणवाचक विशेषण, दूसरा संख्यावाचक विशेषण, तीसरा है परिमाणवाचक विशेषण और चौथा है सार्वनामिक विशेषण। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे गुणवाचक विशेषण। बगीचे में आम के कई छोटे छोटे पेड़ हैं। कच्चे आम छोटे हरे रंग के हैं। ये स्वाद में खट्टे हैं। इनसे स्वादिष्ट अचार बनता है। पके आम कुछ कुछ पीले रंग के हैं। ये आम मीठे हैं। आम के पेड़ भी, आम के पेड़ की पत्तियाँ लंबी और नुकीली होती हैं।
उपयुक्त अनुच्छेद में रंगीन पद संख्या शब्दों के रूप, गुण, आकार, रंग, स्वाद आदि के बारे में बता रहे हैं। ये क्या है? गुणवाचक विशेषण है। तो बच्चों, जो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, रंग, स्वाद, गंध, आकार, स्थिति एवं दशा का बोध कराते हैं, उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे बच्चों संख्यावाचक विशेषण। मैं आपके सामने पढ़ूँगी। मेरे स्कूल में 40 कमरे और चार प्रयोगशालाएँ हैं। मैं सातवीं कक्षा में पढ़ता हूँ। मेरी कक्षा में 40 विद्यार्थी हैं। दो विदेशी छात्राएँ भी हैं। आज कक्षा के कुछ विद्यार्थी वाद विवाद प्रतियोगिता में भाग लेने गए हैं। उपयुक्त पंक्तियों में रंगीन पदों के वाक्य संज्ञा पदों की क्या कर रहे हैं? संख्या का बोध करा रहे हैं, बता रहे हैं। जैसे कि मेरे स्कूल में 40 कमरे और चार प्रयोगशालाएँ हैं। ये क्या है? उनकी संख्या को बता रहे हैं कि कितने कमरे हैं? चालीस। कितने प्रयोगशालाएँ हैं? चार। और कितनी कक्षा है? कौन सी कक्षा है? सातवीं। और विद्यार्थी कितने हैं? चालीस। तो जो संख्या को क्या कर रहे हैं ये? बता रहे हैं। तो बच्चों, संख्या, सॉरी, संज्ञा या सर्वनाम की संख्या संबंधी विशेषता बताने वाले विशेषणों को संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। अब हम देखेंगे संख्यावाचक विशेषण दो प्रकार के होते हैं। एक होता है निश्चित और दूसरा होता है अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। तो सबसे पहले हम देखेंगे निश्चित संख्यावाचक विशेषण। संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित संख्या बताने वाले विशेषण को निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। निश और ये पहला है इसमें जिन गण गणना सूचक, जैसे कि है बच्चों, इसे दो केले दे दो। फिर है राम सिंह का वेतन दस हजार रुपये मासिक है। ये क्या है? गणना सूचक। दूसरा है क्रम सूचक, उसका घर तीसरी मंजिल पर है। दूसरा, मेरा भाई चौथी कक्षा में पढ़ता है। ये क्या है? क्रम को, गिनती को बता रहा है। और फिर तीसरा है आवृत्ति सूचक, मैं तुम्हें इसके दुगने दाम दूँगी, इस थैले का वजन अब चौगुना हो गया है। ये क्या है? आवृत्ति सूचक। और फिर आखिरी है समूह सूचक। इसमें है बच्चों, मैंने दो दर्जन के मुझे भैया दो दर्जन केले दे दो। मेरे ख्याल से एक दस्ता कागज़ लग जाएँगे। यहाँ पे दो दर्जन और एक दस्ता क्या है? समूह सूचक को बता रहा है। तो अब हम पढ़ेंगे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। संज्ञा या सर्वनाम की अनिश्चित संख्या का बोध कराने वाले विशेषण अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। ये संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित संख्या नहीं बताते। जैसे कि पहला, पिताजी बहुत सारे आम लाए हैं। यहाँ पे क्या है? आम क्या बता रहा है? कितने सारे आम? बहुत सारे। यहाँ पे कोई निश्चित संख्या को नहीं बता रहा है कि एक किलो आम, दो किलो आम, यहाँ पे ये नहीं बताया, यहाँ पे क्या बता रहा है? अनिश्चित, जिसकी कोई निश्चित संख्या नहीं है। दूसरा है, गर्मी के कारण कुछ लोग बेहोश हो गए, कुछ लोग नहीं मालूम कितने लोग, कुछ। फिर तीसरा है, इस गाँव में थोड़े से ही घर पक्के हैं, थोड़े से। तो बच्चों यहाँ पे बहुत सारे कुछ और थोड़े से क्या है, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण को क्या कर रहे हैं, बता रहा है। तो बच्चों संज्ञा या सर्वनाम की अनिश्चित संख्या का बोध कराने वाले विशेषण को अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे बच्चों परिमाणवाचक विशेषण। यहाँ पे भी मैं पढ़ूँगी। आज पिताजी के आज पिताजी के मित्र हमारे घर खाना खाएँगे। मैं चार लीटर दूध और एक किलो पनीर सुबह ही ले आया था, बाकी सामान भी बाजार से ले आया हूँ। दो, यहाँ पे बच्चों दो किलो चावल, एक किलो भिंडी और एक किलो सफेद चने और दो लीटर सरसों का तेल। इस अनुच्छेद में बच्चों रंगीन पद संज्ञा शब्दों की मात्रा या तौल को क्या कर रहे हैं, बता रहे हैं, इसलिए ये क्या कहलाते हैं, परिमाणवाचक विशेषण। तो बच्चों संज्ञा या सर्वनाम की मापतौल संबंधी विशेषता बताने वाले विशेषणों को परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। अब हम देखेंगे परिमाणवाचक विशेषण के भी दो प्रकार होते हैं, पहला निश्चित परिमाणवाचक और दूसरा है अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। तो सबसे पहले हम देखेंगे निश्चित परिमाणवाचक विशेषण। जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम के निश्चित परिमाण का बोध कराते हैं या बताते हैं, उन्हें निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे बच्चों, एक घड़ा पानी लाकर, एक घड़ा पानी लाकर यहाँ रख दो।
कितना घड़ा बता रहा है? एक घड़ा। ये क्या है? एक निश्चित उसको बता रहा है कि कितना एक घड़ा पानी लाओ। दूसरा है, गिरीश के कुर्ते में ढाई मीटर कपड़ा लगता है। यहाँ पे बता रहा है कुर्ते की माप कितनी बता रहा है? ढाई मीटर कपड़े, कपड़ा क्या करता है? लगता है। तो ये निश्चित माप को बता रहा है। तो बच्चों, जो निश्चित मात्रा का बोध कराते हैं, वो क्या कहलाते हैं? परिमाणवाचक, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण। अब हम देखेंगे अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम के निश्चित परिमाण का बोध नहीं कराते हैं, उन्हें अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे थोड़ी सी रुई में दवा लगाकर चोट पर रखो। यहाँ पे कितनी बता रहा है? थोड़ी सी रुई में। थोड़ी क्या है? कोई निश्चित मात्रा इसकी माप संख्या नहीं है कि कितनी है, थोड़ी सी है। दूसरा क्या है? सब्जी में बहुत घी है। बहुत घी है, कितना घी है ये नहीं पता, बस क्या है? बहुत है। यहाँ पे अनिश्चित है। तो बच्चों, यहाँ थोड़ी और बहुत क्या है? अनिश्चित है, मात्रा बता रहा है। तो यहाँ पे जो अनिश्चित मात्रा का बोध कराते हैं, ये अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। अब हम देखेंगे अनिश्चित संख्यावाचक और निश्चित परिमाणवाचक विशेषण में अंतर। यहाँ पे बच्चों, विशेष्यों के साथ प्रयुक्त विशेषण अनिश्चित संख्यावाचक और अगणनीय न गिने जाने योग्य, जो कि होते हैं विशेष्यों के साथ प्रयुक्त विशेषण अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण होते हैं। पहला हम देखेंगे निश्चित वाचक, निश्चित संख्या वाचक, और दूसरा है अनिश्चित परिमाण वाचक। तो पहले हम अनिश्चित संख्यावाचक में देखेंगे, कुछ बच्चे पानी में खेल रहे हैं। यहाँ पे क्या है? कुछ बच्चे, ये क्या है? अनिश्चित संख्या है। कितने बच्चे हैं नहीं मालूम, एक दो तीन नहीं। यहाँ पे क्या लिखा? कुछ बच्चे, जिसकी कोई निश्चित संख्या नहीं है। और फिर हम दूसरी तरफ देखेंगे अनिश्चित में का, कुछ काजू वाली बर्फी, कुछ काजू वाली मिठाई खिलाओ। यहाँ पे क्या है? कुछ काजू, ये नहीं, यहाँ पे भी क्या है? अनिश्चित है परिमाण कि कितनी काजू वाली, ये नहीं मालूम, कुछ काजू। तो फिर दूसरा है बच्चों, थोड़ी किताबें इस मेज पर रख दो। कितनी किताबें? थोड़ी, ये भी क्या है? अनिश्चित है। फिर हम देखेंगे बच्चे को थोड़ा दूध पिला दो। यहाँ पे क्या है? थोड़ा, थोड़ा भी क्या है? अनिश्चित है, यहाँ पे कोई निश्चित संख्या नहीं है। तो बच्चों, आपको समझ में आया कि अनिश्चित संख्यावाचक और निश्चित परिमाणवाचक में क्या अंतर है।
अब हम पढ़ेंगे बच्चों सार्वनामिक विशेषण। ये हमारा भेद है। पहले मैं आपके सामने एक वाक्य पढ़ूँगी। पापा व लड़का इसी घर में रहता है। उस लड़के ने दो दिन पहले मेरी किताब ली थी। अब मैंने वापस मांगी तो कहता है, कौन सी किताब? पापा व लड़का झूठा है। इन पंक्तियों में बच्चों, रंगीन पद क्या है? सर्वनाम है। किंतु संज्ञा शब्दों से पहले लगकर उनकी विशेषता बताने का काम कर रहे हैं। अतः ये क्या कहलाते हैं? सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। तो बच्चों, जो सर्वनाम संज्ञा शब्द के पहले आकर उसकी विशेषता को बताते हैं, उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। सार्वनामिक विशेषण को संकेतवाचक विशेषण भी कहते हैं। आशा करती हूँ बच्चों कि आपको मैंने आज का पाठ विशेषण पढ़ाया, आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको इसके आगे का सर्वनाम तथा सार्वनामिक विशेषण में अंतर भाग दो में पढ़ाऊँगी। तब तक के लिए बच्चों, जो मैंने आपको पढ़ाया है, इसका अभ्यास करेंगे, इसे समझेंगे। धन्यवाद।